है लोगों बेक्ट नीव वीडियो तो कैस्स आप लोग को एंट्राइड वीडियो तो पड़ी लिया हूँ ठीक है अब यहां पर देख सकते हैं मेरे हाथ में हाथ में कैच बैट करेड़ कार्ड है इसको मैंने हाली में ही दोस्तों रसीव किया था आप सब को पता ही वह दोस् सिंप्ली सेव केडिकार था जो कि मैं पहले से अभी भी यूज़ कर रहा हूं उसकी पहले थी 50,000 उसमें से इन्हों ने क्या किया बीस हजार की लिमट को निकाल कर SBA के इस Cash Pay के डिकार के अंदर डाल कर मुझे दे दिया पर अब दोस्तों चलो ठीक है वहां तक कोई इशू नहीं है अब यहां पर दोस्तों आपको पता है कि जब SBA के इस Cash Pay के डिकार को आप अपलाई करते हो मतलब के यह दोस्तों आपको किसी भी ओफर के दोरान फ्री नही को बरना पड़ता है अब यहां पर दोस्तों मैंने इस काड को अभी तक यूज भी नहीं किया है और ग्यारा सो नौसी रूपए का इसका जो पहला बिल है वो मुझे यहां पर भीज़ दे गया है अब यहां से देखने में यह लगता है कि दोस्तों देखो 20,000 लिमट है इस पर नहीं है यानि कि स्टार्टिंग में अगर आपने कार्ड को यूज किया ही नहीं है और बेफ जूल में दोस्तों आपको जो है ज्वाइनिंग फीस वह भी पूरे 1180 रुपे के आसपास दोस्तों यहां पर भरनी पढ़ जाए विदाउड एनी यूसे दो ठीक है आपने भी कार्ड को यूज किया ही नहीं फिर भी आपको 1180 रुपे बने पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा और लगता है बट यहां पर दोस्तों इस कैस्वाइड के बैनिफिट आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं बट बैनिफिट आपको तब अच्छे मिलेंगे अगर आपके का 1000 लिमेट के साथ आप मन्त में कितनी स्पेंडिंग कर लोगे देखो कार्ड का सो परसेंट तो आप यूज करने से गए कार्ड का आपको सिर्फ 30% 25% यूज करना है यानि कि 20,000 में से दोस्तों आप सिर्फ यहां पर अगर देखा जाए तो सिर्फ 10,000 या फिर 15,000 ही यूज क क्या आपको पता कि अगर कार्ड का ज्यादा आप यूज करोगे अपनी लिमेट के आसपास आप यूज करते हो तो आपके क्रेड़िट पर आपके स्कोर पर फर्क तो पड़ता ही दोस्तों अब यहां पर दोस्तों यह भी कहा जाता है कि अगर जितना ज्यादा आप दब के card को use करोगे तो आपके card की जो limit है उसको increase करने का उसको enhance करने का भी आपको offer तभी मिलता दोस्तों अगर आप card को use ही नहीं करोगे बहुत ही नामातर use करोगे तब भी आपको यह drawback मिलेगा क्या आपकी card की limit नहीं बढ़ेगी अब यहां पे 20,000 limit है अगर मैं इसको use नहीं करोगा तो इसकी जो limit है इतनी ही रहेगी अगर मैं इसको use अच्छे से करोगा तो मुझे limit इसकी बढ़ने का offer भी आ सकता है बट आज तक दोस्तों मेरे पास SBI के इतने पुराने credit card हो चुके हैं बट अभी तक card की जो limit है उतनी ही है किसी भी card के उपर जो limit increase करने का offer मुझे नहीं मिला है अब दोस्तों आप मुझे कमेंट से मजूर से बताना कि आपके पास SBI का cash by credit card है या फिर नहीं है अगर आपके पास SBI का cash by credit card नहीं है तो link already मैंने जो description में ढाल दिया है बाकि other bank के जो credit card है best credit card उनके भी link आपको जो वीडियो के description में मिल जाएंगे यहां से जाके जो है अपने eligibility के साफ से दोस्तों आप card को apply कर सकते हैं अब दोस्तों इस card की जो joining fees का मुझे statement आया है वो तो मुझे fill up करना ही पड़ेगा आप दोस्तों इस card को मैं use करूँ और तभी दोस्तों इस पैसे को मैं यहां से recover कर सकता हूँ तो दोस्तों यह थी चानकारी अगर आप लोग अपसने इस वीडियो को लाइक करना चैनल को subscribe लरना